Hello everyone welcome back to my youtube channel so guys आपका स्वागत स्कायटेक्स ट्रेडिंग में और आज इस वीडियो में हम लाइफ ट्रेडिंग करेगे और आपके सामने है सब कुछ सब कुछ मैं आपके सामने लगा हुगा और आप देख सकते हों कि मैं एक ट्रेडिंग की स्टाइल कैसी रहती है तो सब कुछ आप लोग देखोगे इस बहुत ही जाद ही जब आपको पता चलेगा और मैं यह बताना चाहता हो गाई मैं सिक्रेट इसलिए बोलता हो क्योंकि य कुछ चार्ट देखो और जो कुछ देखना है वो बस मेरे आखों के सामने चलेगा और उसके हिसाब से मैं प्रो बन जाओ और मैं ट्रेडिंग लगाओ यह कैसे वो कोई बताता नहीं बता है यह लोग क्या करते हैं मैं बताता हो यह लोग है आपको इना स्टॉक मार्केट और देखना हो आपे सेम टू सेम देखेगा सेम टू सेम अगर एक भी चैनल को अंसब्सक्राइब करके चले जाओ मुझे कुछ नहीं फरक पड़ता है मैं यूटूब पर अनिंग के लिए नहीं हो मेरे बाइनरी ट्रेडिंग मेरे फॉरेक्स मार्केट स्टॉक मार्के मेरे मेरे अतनी अनिंग हो जाती है मैं आपको सेखाने केलिए आया हूँ मैं YouTube वीडियो पर भी तरेलिट सेखने आ था मियूटूब वीडियो को बहुत सारे यूटूब हो यूटूब पर किसी नहीं बता है नहीं इसलिए क्शा कीद्ट बूलत हूँ तो हम लोगे सबको देखें के बहुत एज़ी है यह सटॉक मार्केट पढ़ाते है बड़े बड़े जाके देखें लेको किया सिखाते हैं तो यहां से कुछ मतलब नहीं है मैं को एने एक दू तीन देख लूगा यह तीन कैनल में से क्या स्टॉंग है क्या दिखिए उसके सबसे मैं ट्रेड लूगा हम लोग आगे बढ़ते हैं अब हम ट्रेडिंग शुरू करते हैं और अभी तक मेरी यूटुब चैनल पर नहीं हो आप अभी तक सब्सक्राइब कर दो गया बेल आइकम को भी प्रेस कर लेना क्यूंकि मेरे निव वीडियो जब भी आएगे तो सबसे पहले आपको देख और बहुत लोगों ने बहुत ज्यादा प्रॉफिट भाएना थे गाइस किसी किसी ने लॉस भी रिकावर कर लिया एटी परसन सेवेंटी परसन लॉस रिकावर कर लिया और वह फॉलो करते हैं मुझे स्क्रीनिशॉट रिकॉर्डिंग खुद वहीं लोगोंने तो हम लोग बढ़ता है बट हमारा मेन मोटिव हमार मेन प्रियोरिटी हमारे केंडल स्टीक और वीक रिडिंग रहते हैं और बहुत कुछ रहता है जो सिक्रेट्स रहते हैं वह कुछ सब कुछ में बता हुआ तो यहां पर देख लोगाईज तो मार्केंट दिको आईसा चल रहे है बहुत हुत इसको मैं कलर लेता हो पहले यलो आल कुछ यहलो क ejercp ourselves कि समझ में आजाता हु दूस difficult okay आजा बढ़ा कर लो है थीन में ही हम लोग गेम खत्म करेगे ठीक यापे कशे बहुत स्ट्रोंग स्ट्रोंग सेलर्स सलवा है और पाच्छे बन गया हो गया ओपे और नीचे में लगा दिया है एक लेवल ओके ऑफ की ऌसले लगा दियो मैं फास में रहते जाधा में जाऊगा ने क्योंकि आपको अच्छ हुआ थीअ है तो यह पर बेट करता हम लोग क्या होता है हम लोग घ्सकेलेटर जासे चलाता हूँ मेरी गाडाई जो कुछ है इसलिए तो मुझे पासवासव को लोगा तीन चार अच्छे लगे तो फिर मैं हजार-फ़जार दो-दो-दो-दो के ट्रेड ले लेता हूँ फिर बाद में लॉस्ट भोगा तो फिर में रेकावर करने के लिए मेरे पास सफिशन्ट बैलनस रहता मेरे अकाउंड पर बन दी है नीचे से लेवल को टाच करके आई है रिजेक्शन लेके आए यह मस और यहाँ पर हम लोग देखेंगे अगर अच्छा बना उपर से भी रिजेक्शन मिल रहा ब्रो वास उपर से भी रिजेक्शन मिल रहा है बट इसने है थोड़ा हायर मार दिया है यह केंडल और एकदम नीचे नीचे आ रही है क्योंकि प्रेशर मिल रहा है इसको हम देखेंगे अब यहाँ पर अगर यह बनता है थोड़ा नीचे आएगा तो मैं अपके ट्रेड लूगा क्योंकि आपको एकदम 2-3 सेकंड में ही ट्रेड लेना पड़ता है तो मैं ले लेता हो आपक की तरब से बड़ी ग्रेंग बना है लेवल को नीचे से जो यह लेवल है लेक्शन भी लेक्या और इसने कान्ट्रोल भी कर लिया मतलब आप आप अबी भी है और बहुत अच्छे खास है क्योंकि नीचे से रिजेक्शन लेक्या बायर आ गय थे इसले मैं आपको ट्रेड ल होने हो किसने लगाना ही जरूरी मैं बोलता हूए समय 3-8 & 7 और आपको विश्वास हो farming नमन से हो आता है कि मैं प्रोट्रेडर बन गया हूं प्रोट्रेडर बन मैं जब धेन और वही में आपको बना होगा dot The ऑच्छा मारूफ को भी लाए और फ्रेंचल लाते उब्गागः कैंडल और प्रेशर बहुत जो पिछले candle जिसने यह रेड चैनल आपको बीच में बिल्कुल नहीं लेना है का बीच में बिल्कुल भी नहीं लेना हैं आपको एकदम फ्रस्ट फर्स्ट में दो-3 ड्रेड लो बट बीच में कभी ड्री नहीं लेना है तो यह गरीन अपना ही चेंज मत करना कि हमारे यह जो पक्का था उसके बावजुद भी ये कंडल ऐसा क्यों बना है कभी आपको खुद भी विचारने लाना है मैं भी विचारने लाता हूं हो गया ना loss तो हो या loss भस खतम बन गया ने green बन गया green बस बहुत अनलज्स ठीक था और में वही लेकर चलोगा आपको एक ही चीज पर consistency रहना है और वही चीज लेकर सामने पर चलना है ठीक है यह पर green बन गया ओक्युक्क मार्केट थोड़ा पिछले में फेले दो डुक्वे यह आया पी थोड़ा विक केंडल था मुझे लगा बिटा पे थोड़ा मेरी हिसाब ते आप बेरिच बनने चीह संहीं थे बुलिच बनी कोई बात नहीं है बटा है यहाप बैरिच बन सकती है विकोज यह जो पिछले का जो रेट केंडल था ना जो था स्ट्रॉउंग था ये केंडल क्योंकि उपर सी प्रेशर आ रहा था और अच्छा सा बेरिश केंडल भी बना फिर उसके बाद यूद में एक बुलिश कैंडल बना है सो यहां पर हम लोग देखेंगे कौन से कैंडल बन रहा हो उसके बाद में हम ट्रेट करेंगे और वीक रीडिंग सब कुछ आपको देखने पड़ती है तब जाके आपको लेना ओड़ता है ट्रेड नहीं कहा है जब भी इसके बाद में ही ट्रेड लोगा है क्योंकि हमारे मार्केट की घलती होती है फ्लक्शुएशन यूज कुछ भी हो जो बट आपको अनलेस पक्का रखना है तो मार्टिंगल में लोगा तो मार्टिंगल बहुत अच्छा अर यार क्यों मिस हो गया हट अई देखेंगे मेरे अच्छा था क्योंकि पीछले कैंडल में इसके बाद में एक बेरिज बन रही है अभी नेगेटिव में जा रहा है हम देखेंगे अगर लॉस बहुत परसेंट अईसा कुछ है नहीं आपने पास सफिशन बैलेंस बहुत सारा है ठीक है अईसा कभी सूच न है आपने में बंन चेंडलिया न कैंडल सहा है और यहां था कियों। मीर्क utzनट में मांकेट में बैर तो रहें बात रहता है ऐलने में लोग स dazzler आके बात करे और स्करलते च्रक्ति से कनलते प्रक्राइबfit करते हैं सब्सक्राइब करने अपना एक फिल्टर होता है हमको पता चलता है वो लगाना ज़रूरी है अगर आपको हमको देखना पड़ता है केंडल वीक है स्ट्रॉंग है प्राइज एक्शन वीक रीडिंग सब कुछ मैंने बता है भाई जाके देख सकते हो लिंक डिस्क्रिप्शन पर अगर कुछ प्रॉब्लम रहती है तो मुझे टेल्ग्राम पर मैसेज कर सकते हो वीडियो बहुत बड़ करना डेमो में ही करो प्रैक्टेस करो कुछ बेवर्ब्लम है मुझे मेसेज करो गरीन केंडल बनी है उसके बाद में ब्रीडिंगर बनी में बेकाउट किया तो अब कीलो और नहीं किया तो फिर डावन के लो सिंपल और यह वीडियो में बाड़ा है आग साब आगे अग्य झाल झाल